नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि स्पर्ज टैबलेट का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, स्पर्ज टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और स्पर्ज टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि स्पर्ज टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। स्पर्ज एक ब्रांड नेम है। स्पर्ज टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। स्पर्ज टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन ड्रोटावेरिन 80 एमजी और मेफेनामिक एसिड 250 एमजी होता है। स्पर्ज टैबलेट का उपयोग पेट में दर्द होने पर और पेट में ऐंठन होने पर किया जाता है। स्पर्ज टैबलेट पेट के दर्द और पेट की ऐंठन को ठीक करती है। इसके अलावा महिलाओं में मासिक धर्म के दौरान भी दर्द से राहत पाने के लिए स्पर्ज टैबलेट का उपयोग किया जाता है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में स्पर्ज टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में स्पर्ज टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, मुंह में सूखापन होना, पेट में जलन होना, भूख का कम होना और शरीर में कमजोरी होना आदि साइड इफेक्ट्स स्पर्ज टैबलेट की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि स्पर्ज टैबलेट को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। स्पर्ज टैबलेट को खाली पेट लेने की वजह से पेट में जलन हो सकती है, इसलिए स्पर्ज टैबलेट को कुछ खाने के बाद ही लेना चाहिए। 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर स्पर्ज टैबलेट को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सलाह देते हैं। स्पर्ज टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको स्पर्ज टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि स्पर्ज टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लिवर या किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर और पेट में अल्सर होने पर स्पर्ज टैबलेट को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना स्पर्ज टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए स्पर्ज टैबलेट का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है और स्तनपान करा रही महिलाओं को भी डॉक्टर स्पर्ज टैबलेट को लेने की सलाह तभी देते हैं जब स्पर्ज टैबलेट का देना बहुत ही जरूरी हो। अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि स्पर्ज टैबलेट स्तनपान करा रही महिलाओं के दूध में निकलती है या नहीं। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को स्पर्ज टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को स्पर्ज टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका स्पर्ज टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।